संस्कार क्या होता है, क्या चीज होती है जिसको हम संस्कार कहते हैं। आज अपन लोग क्या करते हैं, अपनी, अपने जो टेंडेंसीज, हैबिट्स, जो अपने को mode of moral and ethics बताए गए, code of morals and ethics, code of conduct जो है, अपन उसको संस्कार मानते हैं। संस्कार वो नहीं है, एक वस्तु को समझना। अपन बोलते हैं ना ये भाषा संस्कृत है, संस्कृत मतलब जिसको शुद्ध किया गया, जो वस्तु को भी शुद्धि का संपादन कर दिया गया है वो वस्तु कहते हैं ये संस्कारित है, इसका संस्कार हो चुका है। तो संस्कार कर देने का मतलब क्या होता है, उसको शुद्ध कर देना। अरे यहां तक कि आपको मैं बताऊंगा, आदमी मर जाता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, मृत शरीर, पार्थिव शरीर है। उसका भी क्या होता है, अग्नि संस्कार। अग्नि संस्कार मतलब जो उसके मरण से उस देह में जो दोष उत्पन्न हुए थे उसको भी निवृत्त कर देना। अंत्येष्टि, छल्ला संस्कार, उसका अंतिम संस्कार, दाह, वो भी एक प्रकार की शुद्धि का संपादन है। तो वो भी वो देह को शुद्ध करना बहुत जरूरी है। देह का संशोधन कहाँ से शुरू होता है, तो कहीं गर्भाधान आदि संस्कार है। गर्भाधान जब होता है तब से जो उसको शुद्धिकरण दिया जाता है, तो उसका शुद्धिकरण का मध्य भाग जो आता है वो है द्विजन, मतलब ये द्विजैर मौंज्यंत संभव है, उसको यज्ञोपवीत करा देना। इसमें मैं दो चीजें खास कहना चाहूंगा। स्त्रियों का संस्कार, स्त्रियों का संस्कार पाणी ग्रहण ही है। जिनका पाणी ग्रहण हुआ है अर्थात जिनका विवाह हुआ है वो शुद्ध हैं। वो क्यों शुद्ध हैं? क्योंकि उनको वेदाधिकार प्राप्त हो जाता है। उनको वेदाधिकार कैसे प्राप्त होता है कि वो यज्ञ में सहधर्मिणी के रूप में सपत्निक, जब मनुष्य यज्ञ याग आदि कोई भी धर्माचरण करे तो उसके बाजू में वो बैठ सके और उसके बैठने से उसका कर्म पूरा होता है, पुरुष का कर्म पूरा होता है उसकी स्त्री के बैठने से। तो अपने यहाँ स्त्री को जो संस्कार दिया गया है वो एक विशिष्ट संस्कार दिया गया है। पूरे जितने संस्कार पुरुष के होंगे उसमें एक संस्कार स्त्री का होगा विशेष, जिसको कहेंगे पाणी ग्रहण संस्कार। वो हो गया, उसको उसने सप्तपदी या चतुष्पदी अग्नि के फेरे ले लिए, फिर वो शुद्ध है एक वस्तु। और द्विज के साथ ऐसा नहीं है, पुरुष के साथ ऐसा नहीं है। पुरुष को क्या विवाह करने से कोई शुद्धि नहीं आती। पुरुष को शुद्धि कब आती है? पुरुष शुद्ध होता है यज्ञोपवीत लेने से, गायत्री मंत्र लेने से। तो उसको गायत्री लेने पर ही शुद्धि का संपादन शास्त्र ने किया है। और उसके बाद भी आप देखोगे कि जब उसका विवाह होता है तो उसको वापिस एक और यज्ञोपवीत लेनी होती है। तो एक, एक यज्ञोपवीत तीन तार की तो वो खुद की पेरता है, और दूसरी यज्ञोपवीत तीन तार की वो अपने स्त्री की, स्त्री की ओर से भी धारण करता है, जिसको, जिसका उसने वर्ण किया है। तो क्योंकि अब, अब वो क्या होता है, मैं ये किस अर्थ में कह रहा हूं कि स्त्रियां ऐसा पूछती हैं कि हम तो इतने सारे मंगल चिन्ह धारण करते हैं, तुम कौन से चिन्ह धारण करते हो? अरे हम भी चिन्ह चिन्ह धारण करते हैं। जो त्रैवर्णिकों में जिनका यज्ञोपवीत होता है वो तीन तार की एक यज्ञोपवीत अपने स्त्री के नाम की भी पहनते हैं, वही हमारा मंगल सूत्र है। हमारा कोई अलग से मंगल सूत्र थोड़ी होता है, एक यज्ञोपवीत और पहनना है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि ये सब यज्ञोपवीत धारण करना, सावित्री मंत्रोपदेश लेना, इस प्रकार से षोडश संस्कार खुद के करवाना, ये सब की आवश्यकता क्यों है? तो कहा देह संशोधनीय ही हरि भावो न चान्यथा। अठारहवें श्लोक को देखो आप, उसमें लिखा है देह संशोधनीय ही हरि भावो न चान्यथा। जब तक देह का संशोधन नहीं होगा तब तक हरि भाव, हरि, हरि भाव की प्राप्ति नहीं होगी मनुष्य को। अब देखो यहाँ पे मजेदार बात क्या है। अब आप समझ गए होंगे कि द्विज शब्द जो है वो केवल ब्राह्मणों के अर्थ में नहीं है। द्विज शब्द जो है वो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य जो तीनों मिलके यज्ञोपवीत धारण कर रहे हैं यदि, तो वो द्विज कहला रहे हैं। जिन परंपराओं में, वैश्य परंपरा में भी, वैश्यों के वणिकों के घर में भी जहां यज्ञोपवीत होती आ रही है, उनको यज्ञोपवीत कराते रहना चाहिए, नहीं तो वो क्रम भंग हो जाएगा। क्षत्रियों में तो विशेष करके हमारे पुष्टिमार्गीय समाजों में तो जो जो भी लोहाणा आदि जातियां हैं कि जो क्षत्रिय में आती हैं, उन लोगों को भी आग्रह पूर्वक यज्ञोपवीत करवाना और अपने पुष्टिमार्गीय आचार्यों से गायत्री लेना, ये क्रम को भी खंडित नहीं करना चाहिए। और अगर यज्ञोपवीत हुई है तो उनको फिर यज्ञोपवीत भी दो कंठी के साथ सर्वदा पहननी चाहिए, यज्ञोपवीत से शून्य नहीं रहना चाहिए। तो श्रौतस्मार्त कर्म और विशेष करके उत्तरीय का अभाव और वस्त्र निर्वस्त्र स्नान ये हमसे ना हो, इस कारण से यज्ञोपवीतों को खास धारण करना चाहिए। अपनी अपनी शाखा के अनुसार, अपने अपने ved के अनुसार रुद्रगांठ की अथवा ब्रह्मगांठ की जैसी जिसको यज्ञोपवीत प्राप्त हो वो उनको देनी चाहिए। अब बहुत एक इंपॉर्टेंट वस्तु जो खास करके एप्लीकेबल टू ऑल पुष्टिमार्गीज है, वो यहाँ उन्नीसवें श्लोक में आप श्री गोपीनाथ जी आज्ञा कर रहे हैं, शौचाचार विहीनस्य आसुरावेश संभवात्। यदि तुमने शौचाचार का ध्यान नहीं रखा, यदि तुमने संशुद्धि का ध्यान नहीं रखा, यदि तुमने पवित्रता का ध्यान नहीं रखा घर में, तो क्या होगा? तो स्पष्ट कह रहे हैं आसुरावेश संभवात्, आपको आसुरावेश होने की संभावना है। आसुरावेश होना मतलब क्या होता है? अपने अंदर राक्षस आ जाता है, असुर आ जाता है, ऐसा नहीं होता है। कोई के घर में, कोई के दिल में, कोई के दिमाग में राक्षस नहीं आता। आसुरावेश का मतलब होता है भगवद भगवत सन्मुखता से इतर अपने अंदर सारे विचार, वो सब जो है वो आसुरावेश। जब भगवत आवेश नहीं है तब क्या है? तब की जो नॉर्मल स्टेट ऑफ माइंड है कि जिस समय भगवान का चिंतन मनुष्य के दिल दिमाग में नहीं चल रहा है, हृदय में नहीं चल रहा है, उस समय क्या हो रहा है? उसके अंदर आसुरावेश ही है। क्योंकि जो भगवान का चिंतन करते हैं वो भगवदावेशी होते हैं, और जो भगवान के चिंतन से इतर सब चीजों का चिंतन करते हैं उनको तो समस्त वचनामृतकार और आचार्य अपने यहाँ उसको आसुरावेशी ही कहते हैं। तो यहाँ कह रहे हैं कि शौचाचार विहीनस्य आसुरावेश संभव। अपने यहाँ जो शब्द है अपरस, अपरस क्या है? अब वास्तव में अपभ्रंश है। ये शब्द जो है वो क्या है? अस्पृश्य। अस्पृश्य जो है वो वास्तव में शब्द है जिसका अपभ्रंश होके शब्द क्या बना? अपरस। अपरस क्या होता है? अपरस कुछ नहीं होता है। अपरस तो ब्रजभाषा में बोला जाता है क्योंकि ब्रजवासी लोग जो थे वो ब्रजवासी लोग अस्पृश्य ऐसे नहीं बोल पाते थे। हम कौन सी अवस्था में अस्पृश्य, आपको मालूम है आज भी वो रिक्शा नहीं बोल पाते, ए रिस्का, ए रिस्का ऐसे बोलते नहीं बोला जाता, किसी से कोई शब्द नहीं निकलता। अभी उसमें उसका कोई दोष थोड़ी है, उसके जो जिह्वा के संस्कार हैं वो ढंग से वो जो बोल पाता है बोल पाता है। वो लोग रिक्शा नहीं बोल पाते। आज भी आप देखोगे गुजरातियों में बहुत लोग हैं रिस्क नहीं बोल पाते। मैं रिक्स लीधी, मैं तो आना माटे बहुत मोटी एक रिक्स लीधी। रिक्स क्या होता है? रिस्क शब्द है तो नहीं बोला जाता है। वैसे ही हमारे यहाँ बहुत लोगों से नहीं बोला जाता था अस्पृश्य, वो क्या बोलते थे? अपरस। तो उसका अपभ्रंश हो गया। अब अपरस क्या है? भगवत रस में रहना अपरस है। यूं समझो कि प्रभु अपने माथे विराज रहे हैं, अपरस। When you are not in अपरस, डाउन रस। डाउन रस मतलब लौकिक, लौकिक में आ गए। इंग्लिश में भी कर सकते हो अपरस एंड डाउन रस। तो डाउन रस में क्या हो गया? हम लौकिक में आ गए। अपरस मतलब समथिंग हायर, ट्रांसेंडेंटल प्लेटफॉर्म पे आ गए, स्पिरिचुअल प्लेटफॉर्म पे आ गए। तो क्या हो गया? हम अपरस में आ गए। तो जब हम प्रभु की ओर जा रहे हैं तब हम अपरस में आ रहे हैं। और अपरस में कब आ रहे हैं? जब हमारे में भगवदावेश हो रहा है। तो यहाँ स्पष्ट कह रहे हैं शौचाचार विहीनस्य, जिसने संशुद्धि का ध्यान नहीं रखा उसको क्या होगा? उसको आसुरावेश की संभावना ज्यादा है। ऐसा नहीं है कि हो ही जाएगा, संभावना, उसमें संभावना है, तुम्हारा चित्त प्रभु में नहीं लगेगा। आप देखो मजेदार बात, मैं आपको एक इसका सहज बात बताऊं। आप सुबह स्नान करो, धोती बंडी पहनो, चरणामृत लो और तिलक लगाओ, आपको सबसे पहला मन क्या होगा? ठाकुर जी को दंडवत कर आऊं, मंदिर में जाया हूं, सेवा कर आऊं, पाठ कर आऊं। जिसका जो दैन, दैनिक आह्निक होगा, दैनंदिन आह्निक होगा, वो अपने कर्म में वो चला जाएगा। आह्निक मतलब सुबह सुबह हम जो सत्कर्म करते हैं, सुबह सुबह से मेरा तात्पर्य है जब सात्विक गुण की प्रचुरता होती है वातावरण में, तब जो हम कार्य करते हैं वो क्या है? हमारे आह्निक धर्म है।
बराबर ना? फिर क्या होगा, बीच में राजस धर्म आ जाएगा। रात को क्या होगा, तामसी वृत्तियां ज्यादा मनुष्य पे हावी होती है, पर सुबह सुबह क्या होता है, सत्व गुण का संचार वातावरण में होता है, तो व्यक्ति प्राय दिन भर के सारे धर्म कर्म सुबह ही करता है, प्रातः उठ के ही करता है, बराबर है कि नहीं? अभी क्या होता है, बहुत सारा एक वैष्णव समाज है, वो पूछता है हम ऑफिस से आके पाठ कर सकते हैं कि नहीं? आप बिल्कुल कर सकते हो। सनातन धर्म में त्रिकाल संध्या की व्यवस्था रही है कि नहीं रही है? प्रातः संध्या, मध्यान्ह संध्या, सायं संध्या। संध्या की आवश्यकता क्या है? मार्जन आदि करके शुद्ध हो जाना। आप अगर ऑफिस से आके नहा रहे हैं, नहा के घर के कपड़े पहन रहे हैं, तो आप पाठ कर सकते हैं, आप जप कर सकते हैं, आप सत्संग कर सकते हैं, आप कीर्तन कर सकते हैं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं करना चाहें तो। तो आप ऑफिस से आके भी हजार काम कर सकते हैं। सांझ हो गई तो क्या पाठ नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। सांझ को सब सामूहिक पाठ कर सकते हैं, घर के लोग सब बैठ के साथ में पाठ कर सकते हैं। आपको सुबह सुबह पाठ करना, सुबह सुबह जप करना, ये सब क्यों बताया गया है? वातावरण में ही उस समय सर्वाधिक सात्विक भाव रहता है। इसी कारण से बहुत प्राचीन परंपरा है, सुबह उठते ही वेदाध्ययन प्रारंभ हो जाता है। आचमन करते थे, मुख शोधन करते थे और सीधे ved पाठ करने बैठ जाते थे। ब्राह्मण के बच्चे कभी नहाने नहीं गए। क्यों नहाने जाएंगे? ऐसा क्या किया है जो नहा के आके पाठ करें? वो शुद्धि है। रात्रि को भगवान नाम लेके सोए, भगवत ध्यान करके सोए, सत्संग करके, कीर्तन करके, आश्रय आदि के पद करके सोए। सुबह उठे, आचमन किया, मुख शोधन किया, सीधे ved पाठ प्रारंभ कर दिए, वेदाध्ययन थोड़ा कर लिया, फिर वो अपने अपने नहाने धोने जाते थे। आज भी ved पाठ करने वालों की यही प्रक्रिया है। ved पाठी कभी सुबह उठ के तुरंत नहीं नहाते, वो पहले ved पाठ करते हैं, पाठ कंठस्थ करते हैं। आज भी आप देखो सर्वाधिक स्कूल्स कब चलती हैं? स्कूल सुबह सुबह ही चलेंगे। क्यों? ज्ञानोपार्जन का समय ही प्रातः काल का है, भक्ति करने का समय ही प्रातः काल का है। पर क्या सांझ को जाके आतताई हो जाना? नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। सांझ को आसुरावेश में ही रहना नहीं, सांझ को भी भगवत भाव में रहा जा सकता है। व्यक्ति को जब पाठ करना है करे, नहा धो के करे, खाली पेट करे, ढाई घंटा कम से कम अन्न लिए को हो जाए, उसके बाद एक स्नान करे, फिर जो पाठ बाकी हो वो पाठ पूरे करे। किसने रोका है? हमको खुद को सहज एक वातावरण में ही हमको सात्विकता सुबह सुबह मिलती है, इसलिए हम प्रातः काल का आग्रह रखते हैं। बाकी आप ब्राह्मणों से पूछो, कोई क्या सुबह सुबह संध्या का समय होता है क्या? नहीं। उत्तमा तारकोपेता, मध्यमा लुप्त तारका, अधमा सूर्य संहिता, प्रातः संध्या त्रिधा मता। सबसे बेस्ट संध्या कौन सी है? उत्तमा तारकोपेता, ताराओं की साक्षी में, नक्षत्र और तारागणों की साक्षी में जो ब्राह्मण सूर्य को अर्घ दे दे वो सबसे बेस्ट संध्या है, उत्तम उत्तम प्रकार की। फिर मध्यमा लुप्त तारका, जो मध्यम संध्या कौन सी है? नक्षत्र अस्त हो गए, सूर्योदय हुआ नहीं, तब जो तुमने संध्या की मध्यम कोटि की। और अधमा सूर्य संहिता, अगर सूर्योदय होने के बाद प्रातः संध्या की तो वो संध्या तो अधम कोटि की शास्त्र ने मानी, बहुत बेकार संध्या तुमने की। आज भी आप देखो हमारे यहाँ सातों निधि और श्रीनाथ जी सारे जो संप्रदाय के मूल ग्रह हैं वो सब देखो सूर्योदय के पहले जागते हैं। ठाकुर जी कभी सूर्योदय के बाद अपने यहाँ नहीं जागते पुष्टिमार्ग में। पुष्टिमार्गीय वैष्णव अपने घर में जो लाड़ लड़ाए सो लीला ठाकुर जी की। लेकिन वास्तविकता तो यह है कि ठाकुर जी कब जागते हैं? पांच साढ़े पांच के शंखनाद सब जगह हैं। पांच साढ़े पांच बजे भारत में कौन सी जगह सूर्योदय होता है? कहीं सूर्योदय नहीं होता। उत्तमा तारकोपेता, मध्यमा लुप्त तारका, अधमा सूर्य संहिता, प्रातः संध्या त्रिधामता। ठाकुर जी भी अपने यहाँ सूर्योदय से पूर्व जग जाते हैं। अनायुष्यम दिवास्वापम तथा भ्युदित चाहिता। आयुर्वेद का नियम है दिन में सोना और सूर्योदय के समय निद्रा लेना यह आयुष्य को हानि करता है। तो जो वस्तु आयुष्य के लिए हानिकारक है उसको अपने यहाँ निषेध किया गया है। ठाकुर जी में भी अपने यहाँ उसको नहीं रखा गया। इसलिए हम सबको लोगों कहते हैं सुबह सुबह पाठ करो, सुबह सुबह जप करो, सुबह सुबह सब करो करो, पर जिससे नहीं हुआ वो एक भी दिन छोड़ो क्यों? आसुरावेशित क्यों रहो? सांझ को आओ, सांझ को एक धार मारो, स्नान करो और वस्त्र बदल के आप चरणामृत लेके तिलक नया करके आप पाठ करो, जितने पाठ करने करो। कहने का तात्पर्य है, और मैं खास करके ब्राह्मणों के लिए और जितने भी यहाँ द्विज मेरे को श्रवण कर रहे हैं, मैं उन सबको ये कहना चाहूंगा, उत्तमा सूर्य संहिता, मध्यमा लुप्त भास्करा, अधमा तारकोपेता, सायं संध्या त्रिधामता। जैसे प्रातः संध्या का नियम है उससे बिल्कुल उल्टा नियम सायं संध्या का है। सायं संध्या उत्तमा सूर्य संहिता, सूर्य की साक्षी में सायं संध्या हो जाए वो सबसे उत्तम। मध्यमा लुप्त भास्करा, जब भास्कर अर्थात सूर्य नारायण चले जाएं अस्ताचल की ओर, तब जो आदमी संध्या करे सायं काल में वो मध्यमा। और अधमा तारकोपेता, रात को ताराएं दिखने लग गए उसके बाद सायं संध्या कर रहा है, तो कहा कि ये तो, ये तो बिल्कुल बेकार है। अधमा तारकोपेता सायं संध्या त्रिधामता। तो सायं संध्या का भी निर्णय दिया गया है, प्रातः संध्या का भी निर्णय दिया गया, क्योंकि यहाँ बात विशेष करके द्विज कुल के लोगों के लिए चल रही है, इसलिए मैं खास ये बात कहना चाहूंगा। और वैष्णवों को तो मैं ये कहना चाहूंगा, जब भी आपके भोजन को, आपके अन्न ग्रहण किए को दो से ढाई घंटा व्यतीत हो जाए, एक आध बार शौच जाना हो तो शौच जाके स्नान करके आप चरणामृत लेके आप सांझ को भी अपने सारे रह गए हुए भजन पाठ जप आदि सब कर सकते हो। हाँ, एक अपने यहाँ बहुत सुंदर नियम प्राचीन काल से परंपरा सुनते आ रहे हैं, सांझ को श्रीमद्भागवतजी का पाठ नहीं होता। वो भी भागवत जी का पाठ कौन सा नहीं होता? जो भागवत जी हमारी वर्ष भर में चल रही हो, जो लीला क्रम से प्रति अध्याय पर अध्याय, अध्याय पर अध्याय हम पाठ कर रहे हो, वो भागवत जी का पाठ हमको सूर्य साक्षी में करना चाहिए। इसका क्यों कारण ऐसा है? क्योंकि केवल सामवेद एक ऐसा ved है कि जिसको सूर्य साक्षी में पाठ नहीं होता। सामवेद का जो सामगान होता है, बृहत और रथंतर जैसी श्रुतियों को जो गाया जाता है, इन ऋचाओं को, उनको सूर्योदय से पहले गाया जाता है। सामवेद को सूर्य का श्राप होने से सामवेद का पाठ सूर्य साक्षी में नहीं किया जाता। तो जैसे सामगान नहीं किया जाता, वैसे ही हमारे यहाँ वेदवत श्रीमद्भागवतजी का पाठ भी, क्योंकि आप निगम कल्प तरोर गलितम फलम है और शुक मुखाद अमृत द्रव्य संयुतम है, तो जो पिबत भागवतम रसमालयम कहा गया है, वो पिबत भागवतम रसमालयम सूर्य साक्षी में होना चाहिए, क्योंकि वो भी एक सेवा का अंग है। वो भगवान के नामात्मक स्वरूप की, पुराण पुरुषोत्तम की सेवा है कि अपन उनका स्वाध्याय यज्ञ करें, अर्थात पाठ करें। तो वो स्वाध्याय यज्ञ जो श्रीमद्भागवतजी का हो, वो जितना हो सके सूर्य साक्षी में हो। भागवत जी का पाठ अन्न लिए पहले हो, पूरा पूरा भोजन करके भागवत पाठ करने नहीं बैठना चाहिए। अर्थावगाहन एक और चीज है। भागवत जी का अर्थ वाचना हो, अर्थ वाचना सत्संग का प्रकार है, वो आप सांझ को कर सकते हो, रात्रि को भी कर सकते हो। रात्रि को आप भागवत जी के अध्यायों को वाच के सो, इससे बेटर तो कुछ है ही नहीं। तो आप वो वार्ताएं करो, वार्ता वचनामृतों का आप पारायण करो, उनके साथ स्वाध्याय आप श्रीमद्भागवतजी के भी जो सुबह पाठ किए हैं अध्याय, उनका अर्थ रात्रि को देखो, ये तो बहुत सुंदर एक प्रक्रिया बनेगी। तो पाठ आदि करने के लिए मेरा खाली इतना कहना है यहाँ सभी को कि आप सांझ को अपने सारे स्तोत्र पाठ आदि कर सकते हो। पुनश्च मैं एक बार कहना चाहूंगा कि अपने यहाँ की पुष्टिमार्गी गायत्री सर्वोत्तम जी को बताया गया है। सर्वोत्तम जी को भी प्रायः अन्न लिए पहले करना चाहिए, खाली पेट लेना चाहिए। सर्वोत्तम जी का पाठ भी श्रीमद आचार्य चरण का नामात्मक स्वरूप है, जितना हो सके अपरस में या शुद्धता में करना चाहिए। जैसे हम सत्संग मंडलों में सर्वोत्तम जी का एक साथ 35 पाठ या इतने सारे पाठ करते हैं, वो एक सामगान की प्रक्रिया है, वो नित्य पाठ के अंतर्गत एक क्रम नहीं है, इसलिए वो कभी भी हो सकता है। लेकिन सुबह सुबह हम अपने खुद के भक्ति के वर्धनार्थ और कृष्णाधरामृत स्वाद सिद्धि के लिए जिस सर्वोत्तम स्तोत्र का हम पाठ करते हैं वो भी अपरस में होना चाहिए। जैसे पंचाक्षर मंत्र का जाप और गद्य मंत्र का उच्चारण हम अपरस में करते हैं, वैसे ही श्री सर्वोत्तम जी को भी हमको अपरस में करना चाहिए, या सर्वोत्तम जी करें उसके पहले एक बार यमुनाष्टक का पाठ करना चाहिए, क्योंकि यमुनाष्टक तनुनवत्व प्रदान करता है। यमुनाष्टक एक बार बोले बाद आप कहीं भी बैठे हो, कोई भी अवस्था में, तो आप सर्वोत्तम जी कर सकते हो। तो कहने का मेरा तात्पर्य यह है इन सभी बातों में कि एक भागवत जी के क्रम को छोड़ दो तो विशेष करके तो मैंने समस्त वैष्णव परंपराओं में सायं काल में बहुत लोगों को सस्वर गीता पाठ करते देखा है। तो सायं संध्या के साथ गीता जी को लेना चाहिए और प्रातः संध्या के साथ अर्थात प्रातः मध्याह्न संध्या में श्रीमद् भागवत जी के पाठ का आग्रह रखना चाहिए, क्योंकि भागवत जी का जो पाठ है वो प्रायः शुद्धता मांगता है, स्वच्छता मांगता है, पवित्रता मांगता है, जिसको यहाँ कहा गया कि शौचाचार विहीनस्य आसुरावेश संभवात। हमको आसुरावेश की संभावना हमारे आसपास नहीं होनी चाहिए, इसलिए शौचाचार का ध्यान रखना चाहिए। अब शौचाचार जो है, अपरस विभाग जो है, वो हर व्यक्ति के अपने इंडिविजुअल सर्कमस्टेंसेस, उसके रहने रहन सहन की परिस्थिति, उसके पास प्राप्त संसाधन, इन सब पे निर्भर करती है। इसलिए एक सी सेंट्रलाइज्ड या जनरलाइज्ड एक सार्वभौमिक संहिता अपरस के ऊपर लागू नहीं की जा सकती कि अपरस का यही स्वरूप है। अपरस का स्वरूप यह है तन की शुद्धि, मन की शुद्धि, स्थान की शुद्धि, ये तीनों चीजें जहां संपादित होती हों उसको हम अपरस में रहने वाला स्थान कह सकते हैं। जहां हमारा तन शुद्ध हो, जहां हमारा मन शुद्ध हो और जहां पे हम धर्म कार्य कर रहे हैं वो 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 स्थान शुद्ध हो, तो वो जो स्थान और सामग्री, सबसे बड़ी वस्तु है, जिन चीजों से हम ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं उनका भी मार्जन किया हुआ हो, वो संशोधित हो, खासा की हुई हो, सिद्ध की हुई, समराई हुई हो, तो वो सब सामग्री अपरस में।